तो आज बच्चों मैं एक बहुत ही इंट्रस्टिंग एक्टिविटी लेके आई हूँ तो देखिए यह उपर में क्या लिखा हुआ है फिल इन दा ब्लैंक्स मतलब खाली जगह को भरो और हम लोग लास्ट क्लास में क्या रीट किये थे आपको मैच मैचिंग एक्टिविटी था ब्लैक से कलर को मिलाना था गोट से अनिमल गोट इस अनिमल पापया इस फ्रूट बिंजल इस वेजिटेबल आप ऐसे मैच किये थे crow is a bird और marigold is a flower तो ये मैचिंग एक्टिविटी हुआ था और आज इसमें fill in the blanks है आप pictures को देखिए यहां मैं आज picture बनाई हूँ और नीचे में भी है same चीज है आपको यहां से देखना है आप यहां से आप देख सकते है और देखके यहां आपको सही answer देखके यहां से ल apple का तो apple is a apple क्या है apple is a हम कल बताए थे fruit apple is a fruit apple क्या है फल है तो आपको यहां क्या लिखना है fruit fruit का spelling क्या होता है f r u i t fruit तो आप यहां सुन्दर से f लिखिएगा then r u i t fruit आप यहां नीचे से देख सकते हैं कि apple काहां बना हुआ है और यह apple के नीचे यहां fruit लिखा हुआ है तो जिसको spelling याद नहीं है वो यहां से देखके लिख सकते है ठीक है आपको ढूड़ना है यहां से फिर क्या है cat cat is a बताए तो cat क्या होता है cat is a animal cat janvary होता है तो यहां पर animal लिखा हुआ है देखके और यहां cat बना हुआ है अब यह क्या है lotus तो lotus क्या है बताए तो full है flower lotus is a flower तो आपको यहां क्या लिखना है देखिया मैस यहां बनाई हूई है flower रहाgeois नीचे lotus है आपको धुनना है यहां से F-L-O-W-E-R, flower, तो आपको यहाँ सुन्दर से flower लिखना है, देन देखी, यह क्या है, ब्रिंजल, बैगन, तो ब्रिंजल क्या होता है, सबजी है न, तो ब्रिंजल is a vegetable, सबजी है, तो आपको यहाँ देखना है, कहाँ पे vegetable है, और जिसको spelling खुझ से आता है, वो यहाँ पे vegetable खुझ से लिखेंगे, V-E-G-E-T-A-B-L-E, उसी तरह यह देखिए, duck, duck is a bird, duck क्या है, चिरिया है, यहाँ भी B-I-R-D bird, तो यह आपको सुन्दर से इसको लिखना है, लिखने के बाद आप खुझ से इसको ड्राइंग कीजेगा, और इसमें color भी कर लिजेगा, और आप यहाँ से choose करके भी लिख सकते हैं, ओके चिरियन, बाई बाई